So hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मेरा नाम भरत और आज इस वीडियो के अंदर हम जो है CHARGING TEST करने वाले हैं iPhone 6s Plus का। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ ड्रोन टेक्निकल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। तो इस वीडियो के अंदर जो है हम CHARGING TEST कर रहे हैं। यहाँ पर हमने चार्जर जो है ऑन कर दिया है और चार्जर जो हम यूज़ कर रहे हैं वो है एप्पल का ओरिजिनल 20 वाट का चार्जर। तो टेस्टिंग भी हो जाएगी कि कितना जल्दी जो है ये फ़ोन को चार्ज करता है, क्या 20 वाट चार्जिंग सपोर्ट करता है iPhone 6s Plus, कुछ मदद मिलती है या फिर नहीं। आज हम इस वीडियो में टेस्ट करने वाले हैं। यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर हमने यूज़ किया है वो है iOS का 16.1, माफ़ कीजिएगा iOS का 15.7, 16.1 इसमें सपोर्ट नहीं करता है, 15.7 इस टाइम पर रन हो रहा है iOS, iPhone 16, iPhone 6s Plus के अंदर। सो फ्रेंड्स, लगभग 17 मिनट का टाइम यहाँ पर हो चुका है और बैटरी की बात करें तो 15% यहाँ पर बैटरी चार्ज हुई है और अच्छी स्पीड देखने को मिली है। इनिशियल स्पीड जो है डिसेंट मिल रही है, फास्ट चार्जिंग जैसा तो कुछ भी फील नहीं हुआ है, लेकिन अच्छी स्पीड मिली है 20 वाट के चार्जर से। यानी कि ये नहीं कहेंगे कि बहुत स्लो है। 17 मिनट में लगभग 15% चार्ज हो गया है फ़ोन, तो ऑलमोस्ट हर मिनट 1% चार्ज जो है फ़ोन की बैटरी हो रही है। तो देखते हैं अब अगले 15 मिनट बाद कितने परसेंट जो है हमको देखने को मिलती है बैटरी। तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। सो फ्रेंड्स, आधे घंटे का टाइम जो है कंप्लीट हो गया है, फ़ोन चार्ज हो गया है 26% और यहाँ पर जो है अच्छी बैटरी परसेंटेज देखने को मिल रही है, यानी काफ़ी अच्छी चार्जिंग स्पीड है। आधे घंटे में 27% चार्ज हो गया है फ़ोन, विच इज़ नाइस। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट करके हमें ज़रूर से बता सकते हैं। 20 वाट के चार्जर की जो स्पीड हमें मिल रही है काफ़ी सही मिल रही है और अगर इस हिसाब से कैलकुलेट करें तो ऑलमोस्ट 2 से ढाई घंटे में जो है फ़ोन फुल चार्ज हो जाना चाहिए। तो देखते हैं, टेस्ट को कंटिन्यू करते हैं और अगले 15 मिनट के बाद देखते हैं कितना परसेंट जो है फ़ोन चार्ज हुआ है। तो फ्रेंड्स, 45 मिनट का जो टाइम है वो कंप्लीट हो गया है। फ़ोन जो है अभी भी कंटिन्यूसली चार्ज हो रहा है। तो यहाँ पर जो है एक बार चेक कर लेते हैं कितना परसेंट फ़ोन चार्ज हुआ है। तो 43% जो है फ़ोन चार्ज हो चुका है। टेस्ट को कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं 15 मिनट के बाद और कितना परसेंट फ़ोन चार्ज हुआ है। तो फ्रेंड्स, एक घंटे का जो टाइम है वो कंप्लीट हो गया है और फाइनली अब चेक करते हैं कि कितना परसेंट फ़ोन चार्ज हुआ है एक घंटे में। तो अभी तक जो है फ़ोन ने बढ़िया स्पीड से चार्जिंग दिखाई है। देखते हैं कि कितना परसेंट जो है फ़ोन चार्ज हुआ है। अगर आपके पास एक घंटे का टाइम है तो अराउंड 58% फ़ोन जो है चार्ज हो चुका है, जो कि मुझे लगता है काफ़ी कमाल की स्पीड है। इतने पुराने फ़ोन से ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि इतना बढ़िया स्पीड से जो है ये चार्ज होता हुआ दिखाई देगा। अमेजिंग स्पीड से जो है ये फ़ोन चार्ज हुआ है एक घंटे में। और आज के फ़ोन्स भी कई फ़ोन्स ऐसे अगर आप एंड्रॉयड के लेंगे पंद्रह हज़ार रुपये तक की रेंज के, तो उनमें भी आपको लगभग इतनी ही स्पीड देखने को मिलती है चार्जिंग की।
तो iPhone 6s Plus ने जो है अभी तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्म किया है 20 वाट के चार्जर के साथ। एक घंटे में 58 परसेंट हो गया है। तो टेस्ट को जो है कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कितना परसेंट जो है आगे हमें चार्जिंग देखने को मिलती है। सो फ्रेंड्स, डेढ़ घंटे का जो टाइम है वो कंप्लीट हो गया है, फ़ोन चार्ज हो गया है 80 परसेंट। तो अगर आप अपने फ़ोन को डेढ़ घंटा चार्ज कर लें iPhone 6s Plus को तो 80 परसेंट चार्जिंग कैपेसिटी आपको मिल जाएगी ईजिली। तो मुझे लगता है काफ़ी बढ़िया स्पीड आपको मिल जाती है। एक घंटे में भी आपको काफ़ी फास्ट चार्ज होते हुए दिखाई दिया था और अभी भी चार्जिंग स्पीड डेढ़ घंटे में काफ़ी बढ़िया स्पीड से जो है ये फ़ोन चार्ज होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो टेस्ट को जो है कंटिन्यू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। सो फ्रेंड्स, एक घंटे और 45 मिनट का टाइम कंप्लीट हो गया है, फ़ोन चार्ज हो गया है 88 परसेंट। अब जो है हल्का सा ड्रॉप देखने को मिला है चार्जिंग स्पीड में, तो 10 परसेंट भी चार्ज नहीं हुआ अगले 15 मिनट में, तो इसका मतलब हल्का सा जो है अब फ़ोन हीट अप होना भी शुरू हो गया है और थोड़ा बहुत जो है चार्जिंग स्पीड भी अब स्लो हो गई है। तो यहाँ पर लास्ट का जो चार्जिंग स्पीड है उसमें थोड़ा सा ड्रॉप देखने को मिला है। टेस्ट को जो है कंटिन्यू करते हैं फ्रेंड्स और देखते हैं कि अगले पंद्रह मिनट में कितना परसेंट फ़ोन हमें चार्ज होता हुआ दिखाई देता है। सो फ्रेंड्स, दो घंटे का जो टाइम है वो कंप्लीट हो गया है यहाँ पर और दो घंटे में फ़ोन चार्ज हो गया है 94 परसेंट। तो मुझे लगता है 94 परसेंट भी जो है एक अच्छी चार्जिंग स्पीड आपको मिली है। अगर आप अपने फ़ोन को 20 वाट के चार्जर से चार्ज करते हो तो दो घंटे में जो है 94 percent is a good speed मुझे लगता है iPhone 6s Plus के लिए। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर से बताइए। अब टेस्ट को जो है फाइनल कंक्लूड कर लेते हैं और देखते हैं कब जा कर के जो है हंड्रेड परसेंट पर पहुंचेगा। सो फ्रेंड्स, दो घंटे और पंद्रह मिनट हो चुके हैं। एक बार चेक कर लेते हैं कितना परसेंट जो है ये फ़ोन चार्ज हुआ है। तो यहाँ पर अगर चार्जिंग की बात करें तो लगभग 96 परसेंट जो है अभी फ़ोन चार्ज हुआ है यहाँ पर। तो मुझे लगता है डिसेंट चार्जिंग स्पीड अब मिल रही है, काफ़ी स्लो हो गया है अब चार्जिंग, लगभग हर पंद्रह मिनट में पाँच से छः परसेंट अब बढ़ रही है, तो थोड़ा सा टाइम लगने वाला है इसके अंदर। तो कंटिन्यू करते हैं टेस्ट को और देखते हैं कब जाकर के हंड्रेड परसेंट पे पहुंचेगा। सो फ्रेंड्स, ढाई घंटे का टाइम पूरा हो चुका है। एक बार चेक कर लेते हैं कितना परसेंट फ़ोन चार्ज हुआ है। तो काफ़ी स्लो हो गई है चार्जिंग स्पीड, अब 98 परसेंट पे पहुंचा है। तो लास्ट की जो कुछ परसेंटेज है इसमें फ़ोन जो है काफ़ी ज़्यादा हीटअप हो जाता है, जिसकी वजह से बैटरी लॉस होना शुरू हो जाता है और उसी टाइम पर हम चार्ज भी कर रहे हैं, तो इसकी वजह से जो है थोड़ा सा टाइम लग रहा है फ़ोन को चार्ज होने में। बट चार्जिंग स्पीड जो है फिर भी मैं कहूँगा जो दो घंटे में चार्ज हुआ है वो काफ़ी फास्ट स्पीड से यहाँ पर चार्ज होता हुआ दिखाई दिया था। बाकी आप लोगों को क्या लगता है फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। iPhone 6s Plus आज के टाइम में कैसा फ़ोन आपको लगता है? मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद है। तो चलिए टेस्ट को कंटिन्यू करते हैं और फाइनली कंक्लूड कर देते हैं इसको 100 परसेंट तक। So friends, finally two hour forty three minutes में जो है यहाँ पर आपका जो iPhone 6s Plus है वो फुल्ली चार्ज हो चुका है।
और काफ़ी टाइम लगा इसको चार्ज होने में, लगभग दो घंटे two hour forty two minutes पे ये जो है हंड्रेड परसेंट हो गया था। तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा है इसको फुल चार्ज होने में। तो लास्ट के जो 10-15 परसेंट थे उनको चार्ज होने में स्पेशली बहुत ज़्यादा टाइम लगा। अदरवाइज़ ओवरऑल जो चार्जिंग स्पीड आपको मिली है वो काफ़ी बढ़िया मिल रही है 20 वॉट के चार्जर से। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप उसी चार्जर का जो है यूज़ कीजिए, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा जो है बेनिफिट मिलने वाला है। इन फ्यूचर भी अगर आप कोई नया iPhone पे स्विच करेंगे तो लगभग सभी आईफोन्स जो है फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं। iPhone 8 से जो भी आप लेंगे और बहुत सारे फ़ोन्स के जो है CHARGING TEST आने वाले हैं, बैटरी ड्रेन टेस्ट आने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।